Hey guys, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मेरी winter hydrating maintenance weekly routine, simple, effective और बजट फ्रेंडली, जिसको college going, school going and office going girl भी इजीली फॉलो कर सकते हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। Tip number one, body oil massage. Coconut oil skin के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। तो मैं कोकोनट ऑयल से अपना बॉडी को मसाज करती हूँ, जिससे डीपली पेनिट्रेट होता है एंड मॉइस्चराइजर को लॉक करता है, रिपेयर करता है skin बैरियर को और skin को बहुत ही अच्छे से ग्लो देता है। ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, मसल को रिलैक्स करता है और बहुत ज़्यादा लाइट फील होता है। ड्राइनेस को दूर करता है। डिहाइड्रेट अगर skin हो जाता है तो बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है और आपके skin का टेक्सचर भी बहुत अच्छा होता है। तो वीकली दो बार से तीन बार अगर ऑयल मसाज करोगे इस विंटर में तो आपका बॉडी का ओवरऑल skin बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इसको अपने रूटीन पे ज़रूर इंक्लूड करें। नहाने से पहले अगर ऑयलिंग करोगे तो पूरा दिन आपका बॉडी हाइड्रेट रहता है, आपको दोबारा मॉइस्चराइज़र या फिर बॉडी लोशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आज धूप में विटामिन डी होता है तो आप धूप में भी ऑयलिंग कर सकते हो, पर मॉर्निंग का धूप में बारह बजे के बाद आप ऑयलिंग मत करो, नहीं तो टैन हो जाएगा। तो आप इंजॉय कर सकते हो विंटर का धूप and oiling. Tip number two, facial grooming, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ में टास्क भी है। विंटर में अगर पार्लर में जाके ये सारी चीज़ करवाना हो, जब से लॉकडाउन हुआ है तब से मैं घर पे ये सारी चीज़ अपने आप कर लेती हूँ। अभी मैं ले रही हूँ face shaving gel, aloe vera gel भी ले सकते हो, ऑयल भी ले सकते हो, जो भी कंफर्टेबल आपको लगे। अच्छे से उसको फेस में अप्लाई करना है, उसके बाद अच्छे से इसको रिमूव करना है। वैसे मैं आईब्रो भी घर पे ही कर लेती हूँ और ये मैं तीन चार साल से कर रही हूँ, तब से मेरा आईब्रो थोड़ा ठीक भी हुआ है, क्योंकि पार्लर वाली दीदी तो वैसे ही बर्बाद कर दिया था। अभी मेरा फेस का ये डर्ट्स निकल गया है, क्लीन हो गया है, पर अभी इम्पोर्टेंट पार्ट है आइसिंग करना। जब भी मैं फेस सेविंग करती हूँ, आइसिंग करना मैं कभी भी स्किप नहीं करती हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपके skin को हील होने के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट कभी मिस मत करना, ज़रूर ट्राई करना। Tip number three, dry hair और डैंड्रफ। बहुत ज़्यादा विंटर में फेस करना पड़ता है, तो डैंड्रफ को क्लीन करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ स्कैल्प स्क्रबर। तो उसके लिए मुझे नमक चाहिए और लेमन चाहिए। इतना ज़्यादा इफेक्टिव है ये, फर्स्ट यूज़ में आपको रिजल्ट दिखने मिलता है स्क्रबर से। लेमन के ऊपर आपको नमक थोड़ा सा लगाना है, उसके बाद आपके स्कैल्प में अच्छे से उसको रब करना है, पर हल्के हाथ से, ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से नहीं।
फर्स्ट यूज़ में पूरा डैंड्रफ क्लीन हो जाता है, इचीनेस जो रहता है वो पूरा चला जाता है। बहुत ही इफ़ेक्टिव है और इतना ज़्यादा रिजनेबल है। दो रुपया में एक लेमन आ जाता है, घर में नमक तो रहता ही है। आपका डैंड्रफ का प्रॉब्लम ना फर्स्ट यूज़ में ही आपको पूरा क्लियर हो जाता है। हफ्ते में जब भी आप शैम्पू करोगे, शैम्पू करने से पहले ये कर लो। और विंटर में हेयर मास्क वगैरह वगैरह ये सारे चीज़ उतना लगाया नहीं जाता है। एक तो ठंडा रहता है, ऊपर से बहुत ज़्यादा आलस भी आता है। तो सिंपल बहुत ही इफ़ेक्टिव ये रेमेडी है, ज़रूर ट्राई करना। फुल लेंथ के लिए मैं हेयर ऑयलिंग करूँगी, उसके बाद एक घंटा रख के मैं इसको वॉश कर लूँगी। ये दो चीज़ भी करोगे विंटर में अपने हेयर के लिए, बहुत अच्छे से मेंटेन रहता है, ड्राइनेस आपका दूर हो जाता है, हाइड्रेट रहता है, सॉफ्ट रहता है आपका हेयर और डैंड्रफ फ्री भी रहता है। तो और क्या चाहिए, इतना सिंपल रेमेडी आप लोगों को मैंने ये शेयर किया है, ज़रूर इफेक्टिव है, ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। Tip number four, face steaming. Steaming बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाता है किसी भी वेदर में, खास करके विंटर में। मेरा नोज़ एंड मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब रहता है तो मैं हमेशा स्टीमिंग लेती हूँ विंटर में। एंड उसके साथ साथ फेस के लिए, skin के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि स्टीमिंग लेने से जितना भी डर्ट्स ऑयल जो भी रहता है निकल जाता है। उसके बाद आप कभी भी Face pack लगाओगे, skin केयर करते हो, कोई भी प्रोडक्ट लगाते हो तो आपको डीपली पेनिट्रेट होता है और बहुत अच्छे से skin ग्लो करता है, तो skin के लिए बहुत अच्छा है। Tip number five, vitamin C face pack. Winter में मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है क्योंकि यहाँ पे ऑरेंज यूज़ कर रही हूँ। तो विटामिन सी के लिए मैं ऑरेंज का जूस, एक चम्मच बेसन, थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, मलाई एक चम्मच यूज़ कर रही हूँ हाइड्रेटिंग के लिए, और मैं थोड़ा सा वाइल्ड टर्मरिक यूज़ कर रही हूँ skin का ब्राइटनेस के लिए। अच्छे से तीनों चीज़ को मिक्स करने के बाद फुल फेस में लगाना है। मलाई जो आपका skin को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करेगा, नरिश करेगा, आपका skin को सॉफ्ट करता है। टर्मरिक जो वाइल्ड टर्मरिक है, acne scar, pigmentation, sun tan आपके skin को ब्राइट करने में हेल्प करता है। एंड ऑरेंज जो विटामिन सी भर भर के है, मिनरल्स है, जो आपकी skin को ब्राइट करता है, एक्ने स्कार को फेड करता है, पिगमेंटेशन को लाइट करता है। और यहाँ पे सिनेमन पाउडर मैंने थोड़ा सा डाला है ताकि मेरा एक्ने, रैश, पिंपल जो भी है उससे भी मेरा फाइट करने में हेल्प मिल जाए। और बेसन skin को क्लीन करता है, अगेन बहुत अच्छे से skin को ब्राइट करता है, एक्ने स्कार को भी दूर करता है और सनटैन को भी रिमूव करता है। सारे चीज़ एक साथ मिक्स करने के बाद अपने फेस पे जब आप लगाते हो, इसको 10 से 15 मिनट या फिर 20 मिनट तक रख सकते हो। उसके बाद आप हल्के हाथ से इसको मसाज करोगे, ताकि हल्के हाथ से, ज़ोर ज़ोर से नहीं, हल्के हाथ से मसाज करने के बाद रिमूव कर देना। उसके बाद आप बिफोर और आफ्टर आप खुद देखोगे इतना अच्छे से आपका skin क्लीन हो गया, ब्राइट हो गया, सॉफ्ट हो गया। हफ्ते में 2 से 3 दिन भी आप इसको लगा सकते हो, बहुत अच्छा रिजल्ट है एंड ग्लो देख सकते हो। इसको ट्राई करके कमेंट पे ज़रूर हमको बताना क्योंकि रिजल्ट अमेजिंग है।
Tip number six, black heads and white heads remove करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ नोज स्ट्रिप। ये मैं वीकली यूज़ कर लेती हूँ, दस दिन में यूज़ कर लेती हूँ या फिर पंद्रह दिन में भी एक बार मैं यूज़ कर लेती हूँ। जहाँ पे ज़्यादा ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स ना हो, थोड़ा बहुत भी हो और फिर वो भी आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट करे, तब आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो उससे पहले मैं अपने नोज़ को अच्छे से मैं थोड़ा सा वाटर देने के बाद उसको थोड़ा सा गीला कर लेंगे ताकि नोज़ स्ट्रिप जो मैं लगाऊँ वो अच्छे से स्टिक हो जाए नोज़ पे। उसके बाद अच्छे से चिपका लेना है इसको। एंड इसको खाली ऐसा नॉर्मली ड्राई नोज़ में कभी मत करना क्योंकि स्टिक नहीं होता है, फिर आपको लगेगा कि नोज़ स्ट्रिप अच्छा नहीं है, फिर वो बर्बाद हो जाएगा। तो अच्छे से इसको गीला करने के बाद स्ट्रिप को लगा देना, पंद्रह से बीस मिनट आप रख सकते हो। उसके बाद आप जब रिमूव करोगे तो थोड़ा सा ध्यान से करना क्योंकि ये थोड़ा सा टाइट हो जाता है तो थोड़ा सा खिंचता है skin को। उसके बाद जो भी आपका थोड़ा बहुत भी रहेगा वो पूरा रिमूव हो जाएगा। वैसे तो मैं रिमूव करती रहती हूँ नोज़ पिन से अच्छे से, तो मेरा उतना है नहीं, जितना भी है थोड़ा बहुत वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा मेरा। तो देख सकते हो जितना भी मेरा थोड़ा बहुत भी वाइट हेड्स था वो रिमूव हो गया। मेरा वैसे ब्लैक हेड्स skin में है नहीं या नोज़ पे भी मेरा है नहीं, क्योंकि मैं टेक केयर करती हूँ तो ये सारे चीज़ मेरा उतना होता नहीं है। और अभी मेरा नोज़ बहुत ज़्यादा स्मूथ लग रहा है और ये नोज़ स्ट्रिप बहुत ही अच्छा है, मैं हमेशा से यही वाला यूज़ करती हूँ। अरे बहुत अच्छा रिजल्ट भी देता है, तो आप लोग अगर चाहो तो यूज़ करते हो, इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है और बहुत ही ईजी है। Tip number seven, body shaving. Winter में सेविंग करना, waxing करना, जो भी आपका दिल चाहे कर सकते हो, पर मुझे बेस्ट लगता है वो है सेविंग करना, क्योंकि बहुत जल्दी हो जाता है। waxing करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा आलस लगता है और वीकली अगर मैं कर रही हूँ तो उतना ग्रोथ भी नहीं होता है कि आप waxing करो, क्योंकि नीट नहीं होता है। तो रेज़र जो यूज़ करोगे वो बॉडी के लिए जो डिज़ाइन किया जाता है वो रेज़र यूज़ करना, उससे क्या होता है आपका जो hair जब रिमूव करते हो तो ब्लैक पैचेस भी नहीं होता है, hair उतना ज़्यादा थिक नहीं निकलता है और बहुत अच्छा भी होता है। एंड उसके बाद आप ठीक कोई मॉइस्चराइज़र या फिर बॉडी ऑयल से अपने आप को अच्छे से बॉडी जहाँ जहाँ पे आप सेविंग कर रहे हो अच्छे से मॉइस्चराइज़र करो, क्योंकि आफ्टर सेविंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अपने पूरा बॉडी को हाइड्रेट रखना। Tip number eight, dry under eye. Winter में अंडर आई बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, फिर जब मेकअप और कंसीलर करते हैं तब पता चलता है इतना ज़्यादा रिंकल्स दिखता है, क्योंकि अंडर आई dehydrate रहता है एंड बहुत ज़्यादा ड्राई रहता है। तो आप मेकअप करने से पहले आई पैचेस लगा सकते हो, इससे बहुत अच्छे से आपको हेल्प मिल जाती है एंड डार्क सर्कल्स भी रहता है तो वो भी रिमूव हो जाता है। होम रेमेडीज़ में आप ग्रीन टी बैग यूज़ कर सकते हो, पोटैटो जूस यूज़ कर सकते हो जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आई पैचेस लगाने के बाद मैं पंद्रह से बीस मिनट इसको छोड़ दूँगी, उसके बाद मैं रिमूव कर लूँगी एंड जो सीरम रह जाता है उसको रिंग फिंगर से अच्छे से मसाज कर लेंगे।
आप लोग वैसलीन लगा के भी मसाज कर सकते हो, कोकोनट ऑयल लगा के भी मसाज कर सकते हो, ऑलिव ऑयल लगा के भी मसाज कर सकते हो। बहुत अच्छे से skin आपका हाइड्रेट रहता है अंडर आई का। Tip number nine, body exfoliator जो विंटर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमें चाहिए ऑरेंज पील, थोड़ा सा रोज़ पेटल, दोनों को अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। उसके बाद वन स्पून हमें चाहिए राइस फ्लावर, तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर डाल के, एंड रेडी हो गया है बॉडी एक्सफोलिएटर। नहाने से पहले इसको अच्छे से फुल बॉडी में लगाना है। skin का डेड सेल को भी रिमूव कर देगा और आपके skin को बहुत अच्छे से ये स्मूथ भी करता है। तो इसको आप यूज़ करें, बहुत ही ईजी है इसको यूज़ करना एंड बहुत ही इफेक्टिव है। साथ ही साथ में मैं अपने हैंड के साथ साथ अपने थोड़ा सा फीट में भी लगा लेती हूँ ताकि मेरा फीट का भी डेड सेल रिमूव हो जाए। Tip number ten, sulphate free and paraben free shampoo. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने विंटर में वैसे ही हेयर इतना ड्राई हो जाता है तो जो शैम्पू यूज़ कर रहे हो वो पैराबेन फ्री और सल्फेट फ्री हो। और मैं हमेशा ऐसे ही शैम्पू यूज़ करती हूँ ताकि मेरा फेस में कोई भी ऑयल या फिर कोई भी डर्ट्स ना आए, नहीं तो बहुत ज़्यादा एक्ने भी हो जाता है। तो मैं सर को ऐसे नीचे करके शैम्पू करती हूँ एंड इससे क्या होता है, मुझे एक्ने भी नहीं होता है और डैंड्रफ भी रहता है तो वो भी क्लीन हो जाता है, मेरा फेस तक नहीं आता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हफ्ते में तीन दिन शैम्पूइंग करना विंटर में। नेक्स्ट टिप्स है Korean sheet mask. विंटर में एक्स्ट्रा ग्लो एंड ब्राइटनेस का ज़रूरत तो हम सबको होता है, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगी Rice water. राइस को मैंने पहले भिगो दिया था अच्छे से क्लीन करने के बाद उसका वाटर मैंने निकाल लिया। कांच के ग्लास में मैंने इसको निकाल लिया, फ्रिज में भी स्टोर कर सकती हूँ मैं इसको। एंड ये टोनर के हिसाब से भी बहुत अच्छा वर्क करता है, एक दो दिन का बात नहीं है। आप जब इसको यूज़ करोगे स्लोली स्लोली आपको पता चलेगा और फिर आप मार्केट वाला टोनर यूज़ करना भूल जाओगे। बहुत अच्छा है ये वाटर एंड Rice water वैसे भी skin के लिए बहुत अच्छा होता है। अब सीट मास्क के लिए यूज़ करूँगी मैं ये टैबलेट, ये सीट मास्क टैबलेट है, ये वैसे भी इजीली आपको मिल जाएगा, अमेज़न में भी मिल जाएगा, मैंने मिनीसो से लिया था। इसको हम रेडी करेंगे, उससे पहले अच्छे से बॉटल को सेक कर लेंगे एंड यूज़ करेंगे थोड़ा सा aloe vera and glycerin. And इसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे हम लोगों का टैबलेट जो सीट मास्क के लिए लाई थी। थोड़ा सा मैं वाटर इसमें ले लूँगी, आपका जितना नीड होगा उतना ही लेना है एंड उस हिसाब से चार से पाँच ड्रॉप ग्लिसरीन का डालना है एंड आधा चम्मच एलोवेरा जेल डालना है। अच्छे से तीनों को मिक्स करना है एंड टैबलेट को दे देना है एंड इसके बाद इसका मैजिक देखो, ये पूरा सोक कर लेता है।
पूरा वाटर को सोक कर लिया है। अब फेस में इसको अच्छे से लगा लेंगे। 15 से 20 मिनट रखने के बाद इसको रिमूव कर लेंगे और इसका रिज़ल्ट मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। अमेजिंग रिजल्ट है, इंस्टेंट आपको ग्लो दिखने मिलता है। एंड Rice water का बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। अगर मैं बोलने जाऊँ वीडियो एक से डेढ़ घंटा का बन जाएगा, इतना अच्छा है skin के लिए। तो आप लोग ये सीट मास्क ज़रूर यूज़ करना, बहुत ही रीज़नेबल है, पॉकेट फ्रेंडली भी है और इजीली ये अवेलेबल भी है। तो 15 से 20 मिनट रखने के बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। 15 मिनट बाद थोड़ा डब ड्राई हो गया है, उसके बाद मैं सीट मास्क को निकाल लूँगी। एंड इसका ग्लो देखो कितना जल्दी इसका ब्राइटनेस आ गया, ग्लो कितना अच्छा है, skin मेरा कितना अच्छे से हाइड्रेट हो गया। हाईली रिकमेंड करूँगी ये सीट मास्क को ज़रूर ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही इफेक्टिव है और अमेजिंग रिजल्ट है। लास्ट टिप्स है फीट केयर, जो विंटर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा इजी भी है, क्योंकि मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कोकोनट ऑयल और ग्लिसरीन, जो सदाबहार है, क्योंकि हमारे नानी दादी मम्मी सबको यूज़ करते आया है। मैं बचपन से अपने घर पे देखती आई हूँ और इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है, बहुत अच्छा रिजल्ट भी देता है। पूरा साल आपको बॉडी लोशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड गाइस, मैं सिर्फ S P F body lotion use करती हूँ, अदरवाइज़ ऐसा नॉर्मल बॉडी लोशन मैंने कभी नहीं ख़रीदा है, क्योंकि मैं हमेशा से विंटर में यही यूज़ करती हूँ। और इसका रिज़ल्ट तो अमेजिंग है ही है, क्योंकि आपको ड्राइनेस नहीं होने, होने देता है। रात में अगर यूज़ करोगे ना तो दिन तक, जब तक आप नहाओगे नहीं या फिर दिन तक आपका बॉडी ना हाइड्रेट ही रहता है। तो बहुत अच्छा है, फुल बॉडी में आप लगा सकते हो एंड आपको कभी भी क्रैक क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड लिप्स अगर बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, फट जाता है, कभी-कभी होता है कि खून भी निकल आता है, इतना ज़्यादा ड्राई हो जाता है, मेरा बचपन में बहुत ज़्यादा होता था, तो मैं रात में सोने से पहले अपने लिप में भी लगा लेती हूँ कोकोनट ऑयल, ग्लिसरीन थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अच्छे से उसको लगा लेती हूँ। एंड उसके बाद मैं पानी नहीं पीती हूँ, उससे पहले जितना पानी पीना होता है पी लेती हूँ। बहुत अच्छे से आपके लिप को सॉफ्ट कर देता है, हाइड्रेट करता है एंड आपका लिप भी फटता नहीं है। सारे चीज़ करने के बाद अब मैं सॉक्स पहन लूँगी ताकि मॉइस्चराइज़र को अच्छे से लॉक कर ले। सो, पूरा विंटर का जो रूटीन है बहुत ज़्यादा सिंपल है मेरा, इजीली आप लोग फॉलो कर सकते हो, आप लोग को आलस भी नहीं आएगा क्योंकि बहुत ही रीजनेबल भी है, बजट एंड पॉकेट फ्रेंडली भी है। सो Video कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर मुझे बताना। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड SUBSCRIBE भी कर देना। एंड आप लोगों को बहुत सारा प्यार। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, विंटर को एंजॉय कीजिए एंड अपना skin का भी ध्यान रखिए। So bye, take care, love you all.